दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि Courier कंपनी और Transport कंपनी से कितनी दूरी का, कितने वेट का कितना चार्ज लगता है। वीडियो आपका पूरा देखना पड़ेगा जिससे आपको समझ में आ जाए। तो सबसे पहले मैं Courier कंपनी की बात कर लेता हूँ। Courier कंपनी में जनरली क्या होता है, जो छोटे पार्सल्स रहते हैं जैसे स्टार्टिंग वेट से लगा के 20 केजी के अंदर जनरली Courier कंपनी से भेजे जाते हैं, और Transport कंपनी में आपका 10 केजी से लगा के बाकी जो और ज़्यादा वेट के जो Parcel रहते हैं वो ट्रांसपोर्ट्स में भेजे जाते हैं। उसका एक लॉजिक रहता है क्योंकि यहाँ Courier कंपनी थोड़ा महंगा होता है और जो Transport कम जो कंपनीज रहती हैं भेजने के लिए कम चार्ज करते हैं वो सेम डिस्टेंस का। Courier कंपनी में एक और फैसिलिटी होता है कि हम उसको बाय एयर भी भेज सकते हैं और सरफेस भी भेज सकते हैं। सरफेस मतलब वो रोड में जैसे Transport में होके जाता है, और बाय एयर मतलब प्लेन के थ्रू भी हम Parcel को फास्ट में भेज सकते हैं। लेकिन जो Transport कंपनी होता है उसमें एक ही फैसिलिटी होता है कि हम लोग बाय रोड ही भेज सकते हैं, इसलिए वो सस्ता भी होता है। तो अब मैं वेट की बात करूं कितने रुपए लगता है कितनी दूरी का, तो मैं जनरली सूरत से बात करूंगा आपको, जिससे कि सूरत से मोस्ट ऑफली साड़ी वगैरह ये सब मंगाते होंगे आप लोग, क्योंकि मेरे व्यूअर भी उस टाइप के हैं। तो अगर सपोज सूरत में से अगर Parcel मंगा रहे हो तो अगर गुजरात और मुंबई के अंदर का यहाँ से एक के जी कोई Parcel जाता है तो उसका पचास रुपये लगता है, और अगर महाराष्ट्र के अंदर भी जाता है तो आपको सेवेंटी टू एट्टी रुपीज़ पर के जी देना पड़ेगा। उसके बाद जो जैसे नॉर्थ इंडिया हो गया, नॉर्थ में आपका यूपी हो गया, आपका बिहार हो गया, दिल्ली हो गया, हरियाणा हो गया, पंजाब हो गया, इसमें नाइन्टी रुपीज़ के जी होता है, मतलब नब्बे रुपये एक के जी का देना पड़ेगा। लेकिन जैसे जैसे वेट बढ़ता जाएगा उस हिसाब से आपके रेट बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं, तो उस चीज़ का ध्यान रखो। तो बाकी जगह जैसे आपका जो पहाड़ी इलाके में, जैसे मैं आपको बोलूँ कि जैसे आपका जम्मू कश्मीर हो गया, वो उस जगह पे अगर भेजना है आपको डेढ़ सौ रुपये लगेंगे पर के जी का चार्ज लगेंगे। ये जो चार्जेस हैं ये कंपनी टू कंपनी भी डिपेंड करते हैं, थोड़ा वेरी हो जाते हैं। जैसे कोई कंपनी है उसको आप डेढ़ सौ रुपये में जम्मू कश्मीर के लिए भेजिए, कोई एक सौ तीस में, कोई एक सौ अस्सी भी ले लेती है, तो वो डिपेंड करता है। लेकिन इसमें एक ही चीज़ बताऊंगा कौन सी कंपनी आपके लिए अच्छी पड़ेगी जो भेजने के लिए, और कौन सी वाली आपको थोड़ा सा महंगी और बे, बेकार सर्विस देती है, उस चीज़ में अपना एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं आपको बता दूंगा। जैसे बेस्ट की बात करूँ तो बेस्ट जो इंडिया है उसमें जैसे अपना कोलकाता वगैरह हो गया, उड़ीसा साइड हो गया, ये वाली जो साइड में आपको वहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ पर के जी होता है। और ऐसे ही साउथ में, साउथ की जो मेन मेन सिटी है जैसे बेंगलोर वगैरह, ये सब में तो नाइन्टी रुपीज़ में ही चला जाता है, बाकी में हंड्रेड रुपीज़ पर के जी लेते हैं। हाँ, ये मैं एक जनरल चीज़ बता रहा हूँ आपको। बाकी अगर आपकी सिटी का नाम मैंने लिया या आपको पर्टिकुलर पूछा है, जैसे राजस्थान एमपी में भी नाइन्टी रुपीज़ पर के जी चलता है, फिर भी कोई अगर स्टेट या सिटी रह गया है तो उसके लिए आप पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेते हैं, मैं आपको ज़रूर पक्का आंसर करूंगा कि वहाँ से कितने रुपये लगेगा आपका चार्जेस। वैसे तो Courier कंपनी भेजने के लिए बहुत सारी कंपनी है, जैसे आपने डीएचएल का नाम सुना होगा, फेडेक्स हो गया, इंडियन पोस्ट हो गया, स्पीड पोस्ट हो गया, डिलीवरी हो गया, तिरुपति हो गया, नंदन हो गया, मारुति Courier हो गया, और बहुत सारी कंपनी है जैसे आपका ब्लू डार्ट हो गया, ऐसे बहुत सारी कंपनी है जो Couriers के लिए काम करती है। तो इसमें सबसे बेस्ट और सबसे चीप कौन सी है मैं उसको आपको बता देता हूँ। अगर आप कहीं से बाहर से मंगा रहे हैं, जैसे आप अगर सूरत से भी कोई माल मंगा रहे हैं, अगर आप कोई प्रॉपर सिटी के अंदर रह रहे हैं तो अगर आपको सस्ता और बेस्ट सर्विस चाहिए तो आपको मैं सजेस्ट करूँगा कि आप उड़ान में मंगाएँ। उड़ान एक्सप्रेस है जो कि Courier कंपनी का काम करती है। अब नया नया ऐसा सुना होगा, बहुत लोगों ने तो सुना होगा उसका नाम, क्योंकि वो उसका रेट जैसे ही मतलब वेट बढ़ता है ना, बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। अगर सपोज उसका अगर एक के जी का अगर नब्बे रुपये आ रहा है ना, तो दो के जी का वो ज़्यादा ज़्यादा एक सौ दस या एक सौ बीस रुपये में आपको ले जाएगी। अगर तीन के जी चार पाँच के जी भी हो गया तो दो सौ रुपये एक सौ अस्सी रुपये में वो आपको पहुँचा देगी, डेढ़ इवन डेढ़ सौ रुपये में भी पहुँचा देगी। ये डिस्टेंस के हिसाब से बोल रहा हूँ, जहाँ पे नाइन्टी रुपीज़ पर के जी का रेट लगता है ना, वहाँ पे वो पाँच के जी को भी वो दो सौ रुपये से भी नीचे आपको वहाँ पे डिलीवरी पहुँचा देंगे। तो आप कहीं से माल मंगा रहे हो तो आप इस टाइप से करें अगर प्रॉपर सिटी के अंदर, क्योंकि थोड़ा सा आउट रहता है तो वो थोड़ा सा डिले होता है, मतलब सर्विस अच्छी है लेकिन उसमें एक आध दो दिन का डिले आ जाता है। जैसे कभी एक दिन डिले हो गया या दो दिन, जैसे अगर कोई Courier कंपनी अगर पाँच दिन में पहुँचा रही है तो उड़ान आपको छः से सात दिन में ले लेगी वहाँ पर, लेकिन रेट के हिसाब से देखें तो सबसे बेस्ट है। उसके बाद मैं बात कर लेता हूँ तिरुपति की। तिरुपति का जो सर्विस है, सर्विस बहुत अच्छा है। जहाँ जहाँ वो अगर जाता है वहाँ पे आपको सर्विस बहुत फास्ट दे देगा। हाँ, कहीं कहीं अभी कोरोना की वजह से यहाँ पे दिक्कत आती है कि वहाँ पे आपको कहीं कहीं अपने सेंटर से भी माल उठाना पड़ता है, आपको होम डिलीवरी नहीं दे पाता है। या फिर कोई कोई जगह ऐसा होता है कि भाई वो डेली डिलीवरी के लिए नहीं, उस जगह पे नहीं निकल पाते हैं। सपोज आपका कोई हब है, दिल्ली है, तो दिल्ली में माल तो पहुँच जाएगा, लेकिन उसके बाद नियर बाई जो एरिया में उसमें हर रोज़ बंदा तो नहीं जाएगा डिलीवरी करनी है। तो उसमें कभी कभार होता है कि बीस मतलब हफ्ते में वो दो दिन जाए, हफ्ते में तीन दिन के लिए डिलीवरी करे आपके एरिया में, तो वो थोड़ा सा कंस्टेंट रहता है। और वो उसमें नहीं, हर कंपनी के अंदर रहता है, ऐसा कुछ नहीं है। और डिलीवरी की बात करें तो डिलीवरी भी अच्छी कंपनी है, वो भी आपका उसका रीजनेबल रेट है। रीजनेबल बोला है क्योंकि हर जैसा है जो मैंने जो बाकी कंपनी बताई है वो हर जगह पर नहीं जाती हैं, तो उनका कुछ लिमिटेशन रहता है। जैसे उड़ान हो गया, उड़ान हर जगह नहीं जाएगा, तिरुपति हो गया, तिरुपति हर जगह नहीं जाएगा, जैसे फेडेक्स हो गया, ये सब चीज़ जो है हर जगह नहीं जाती है। लेकिन जो डिलीवरी है वो मोस्ट ऑफली बहुत सारे गाँवों में भी कवर करती है, तो उसको भी ज़्यादा लोग प्रेफर करते हैं। उसका भी रेट आता रीजनेबल रहता है, ऐसा ज़्यादा नहीं रहता। अगर पाँच के जी है तो उसका ज़्यादा ज़्यादा ढाई सौ तीन सौ के अंदर वो पहुँचा देती है। उसके बाद जैसे रेट बढ़ता है तो चार सौ रुपये के अंदर वो दस किलो को पहुँचा देती है, तो उस हिसाब से उसके रेट रहते हैं। अगर बिल्कुल ही सस्ते की बात करें तो इंडियन पोस्ट, इंडियन पोस्ट के थ्रू आप भेजोगे तो बहुत ही सस्ता पड़ेगा। अगर आपने दस के जी भेजा तो समझ लो आपको ढाई सौ तीन सौ रुपये के अंदर आपका काम हो जाएगा। जहाँ पे नाइन्टी रुपीज़ के जी जाता है वो सिटीज़ के अंदर बात करो, फिर उस हिसाब से थोड़ा वेरी हो जाता है। लेकिन सर्विस के मामले में बात करें तो जनरली मतलब 90 परसेंट ऐसा होता है कि वो अच्छा सर्विस देता है, इतना लेट भी नहीं करता, बाकी जगह से लेट करता है, बाकी जो Courier कंपनी से, लेकिन उतना लेट भी नहीं करता। लेकिन 10 परसेंट थोड़ा सा चांसेस ऐसा रहता है कि मेरे साथ भी एक्सपीरियंस हुआ है ये सब चीज़ें कि अगर आपका कोई Parcel गुम हो गया या कोई डिले हो गया या कहीं अटक गया ना, उसके बाद अपडेट नहीं मिला, तो फिर आपको थोड़ा वो परेशान कर देंगे। मतलब आपको ये रिटर्न में दो वो, उसके बाद भी वो ट्रैक के लिए वो थोड़ा मतलब टाइम टेकिंग चीज़ हो जाता है। क्योंकि मेरे दो Parcel खुद मतलब समझ लो कि दो महीना वहीं पे पड़े रहते ऐसे अंदर ही, अब पता ही नहीं चल रहा कहाँ थे। तो जैसे जैसे उन्होंने रिजॉल्व किया, क्वेरी लिख के दिया, वो सब किया। लेकिन प्राइवेट कंपनी में थोड़ा सा ये होता है कि आप जाके सामने उसका शाम को ही गला पकड़ो, भाई मेरा Parcel किधर, नहीं तो मेरा पैसा दे, वो कर, लेकिन वहाँ पे तुम ये ऐसा नहीं कर पाओगे। तो वो सब चीज़ के लिए थोड़ा, हाँ इंडियन जो स्पीड पोस्ट है उसमें आप भेजोगे तो बहुत फास्ट जाता है, और लेकिन उनका चार्ज भी फिर कम नहीं होते, चार्ज भी अच्छा खासा चार्ज करते हैं। और उनका खाली इंडियन पोस्ट जो स्पीड पोस्ट का ये एक एडवांटेज है, जहाँ पे कोई नहीं जाता है वहाँ पे इंडियन पोस्ट जाता है और भी फास्ट जाता है। तो इंडियन पोस्ट जो स्पीड पोस्ट है उसका आप यूज़ कर सकते हैं अगर आपको कोई फास्ट Parcel भेजना है। रेट उसमें उतना कम नहीं है, रेट तो बराबर ही है, जो बाकी जो प्राइवेट कंपनी लेते हैं जनरली उसके लगभग लगभग बराबर लेता है। हाँ उसमें अगर वेट बढ़ता है ना तो बाकी प्राइवेट कंपनी से वो काफ़ी सस्ता पड़ जाता है। अगर आपको आपका दस किलो स्पीड पोस्ट से भेजना है और दस किलो किसी पूरा मतलब प्राइवेट कंपनी से भेजना है तो बहुत फ़र्क आ जाएगा, और लेकिन स्पीड उसका भी बराबर आता है, तो उस हिसाब से आप देख सकते हैं। तो जनरली अगर मेरे सजेशन की बात करें तो आपको अगर ज़्यादा वेट भेजना है और जो अच्छी सिटीज़ के अंदर, जैसे कि जो टायर टू, टायर वन, जो टायर थ्री सिटीज़ हैं जहाँ पे उड़ान का जो सर्विस है वहाँ पे उड़ान सबसे बेस्ट पड़ेगा आपको। एक तो सर्विस अच्छी है, फास्ट भी आएगा उधर वो, और सस्ता बहुत पड़ जाएगा। बाकी सेकंड अगर जहाँ पे कहीं भी कोई नहीं जाता है वहाँ पे जो इंडियन पोस्ट है वो सबसे बेस्ट पड़ेगा आपको, जो स्पीड भी उसका अच्छा है और प्लस आपका वेट अगर ज़्यादा है तो मतलब बाकी कंपनी से आपको सस्ता भी पड़ेगा, और कोई नहीं जाता और वहाँ फास्ट सर्विस दे रहा है तो उसके लिए भी वो बेटर है। बाकी अगर जनरली बात करें कि जो लोकल बाई अगर सूरत के आसपास का नियर बाई जो एरिया है उसमें तिरुपति का सबसे अच्छा चलता है, तिरुपति हो गया, और जो मारुति Courier है, मारुति Courier का थोड़ा सा कभी कभार वो बीच में Parcel अटकने का मैंने काफ़ी एक्सपीरियंस फेस किया है, लेकिन तिरुपति का इसमें आपको बेस्ट पड़ेगा। और बाकी जो एरिया है जहाँ पे आपको अगर प्राइवेट सर्विस चाहिए और कहीं ऐसा लिमिटेशन चाहिए, जैसे इंडियन पोस्ट का क्या है आपको लिमिटेशन मिलेगा, अगर शाम को चार बजे वो विंडो बंद कर देते हैं उसके बाद कोई Parcel नहीं है। कोई कोई जगह है जहाँ पे आपका वो चार बजे के बाद थोड़ी देर के लिए स्पीड पोस्ट वगैरह की खुलते हैं, बाकी चार बजे बंद कर देंगे, सुबह नौ दस बजे खोलेंगे उसके बाद चार बजे बंद कर देंगे। तो जनरली मार्केट में क्या होता है कि अगर आपको कोई, आप खुद काम कर रहे हैं कहीं से भी, अगर आप भी कहीं Parcel भेजते हैं तो आपके लिए बता रहा हूँ कि जनरली क्या होता है शाम को सब लोग Parcel निकाल के और डाल के Courier कंपनी में चले जाते हैं घर पे, तो उसी हिसाब से फिर ये जो प्राइवेट कंपनीज हैं ये पिक्चर में आ जाती हैं और ये इसके आपके लिए अच्छी। बाकी जो लोग ऑनलाइन काम करने वाले हैं, खुद अपना सेल करने वाले हैं, उनके लिए मैं बता देता हूँ कि Courier कंपनी जो रहती है, अगर आपका अच्छा सा सेल चल रहा है तो आपके वो घर से पिकअप करेंगे, घर पे ही अगर कोई आपका Parcel आएगा, रिटर्न आता है, कुछ आता है, तो आपके घर पे ही सब देंगे, मतलब आपको कहीं नहीं जाना, आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है।
पड़ेंगी।
आपका अकाउंट क्रिएट करके देंगे, उसमें से आप अकाउंट में बुक करो और आपके घर से वो उठा के ले जाएगा। और उसमें थोड़ा सा अकाउंट क्रिएट करते हैं तो और सस्ता पड़ जाता है। जैसे मैंने जो रेट बताया ना वो और सस्ते पड़ जाएंगे अगर आपका खुद का अकाउंट क्रिएट करते हैं। बाकी पेमेंट्स वगैरह भी हफ्ते में, हफ्ते हफ्ते में या महीने भर में तक भी पेमेंट वो लोग ले लेते हैं। तो उस हिसाब से दोनों, अगर आप कस्टमर हो तब आपके लिए बता देता हूँ कि ये जो आपने बताई, अगर आप कस्टमर हो तब आपके लिए समझ में आ गया होगा आपको, अगर नहीं समझ में आया तो आप कमेंट कर सकते हैं और आपको बता दूंगा, या फिर कोई दूसरा वीडियो बनाना है, कुछ क्वेश्चन करो तो हम बता देता हूँ।
नेक्स्ट हम
बात कर लेते हैं Transport कंपनी की बात। तो अगर Transport में कैसे माल भेजना है, अगर वो चीज़ जानी है, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं, उसके लिए तो मैंने वीडियो बना दिया है जो कि आई बटन पर मिल जाएगा और नहीं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। तो चार्जेस की बात करें तो अगर हम सूरत से समझ लो जो जो सिटी जो नियर बाई, जैसे मैंने आपको बताया था कि गुजरात के अंदर और मुंबई के अंदर कोई कोई Parcel जाने वाला है तो 50 केजी का आपको साढ़े तीन सौ रुपये देना पड़ेगा, 50 केजी का। उसके 50 केजी से भी अगर ज़्यादा आपका वेट होता है उसी Parcel के अंदर तो पाँच रुपये के जी या चार रुपये के जी के से आपको एक्स्ट्रा उसमें चार्ज करना पड़ेगा। उसके बाद अगर आपका महाराष्ट्र के अंदर जाता है और आपका जो एमपी के अंदर जाता है, राजस्थान के अंदर जाता है, उसके लिए आपका जो चार्ज है पचास के जी का लगेगा आपको साढ़े चार सौ रुपये। साढ़े चार सौ के ऊपर अगर आपका कुछ ज़्यादा होता है तो आपको पाँच रुपये के जी एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। उसके बाद जैसे आपका यूपी हो गया, बिहार हो गया, राजस्थान है, जो आपका साउथ हो गया, ये वाले जो स्टेट में आपका पचास के जी का साढ़े छः सौ रुपये लगेगा। साढ़े छः सौ के ऊपर आपका अगर हो गया तो छः सात रुपये के जी पर के जी आपको एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा। अगर हम लोग टाइमिंग की बात करें तो गुजरात और मुंबई के अंदर आपका Parcel है तो आपको हार्डली दो से तीन दिन के अंदर आपको Parcel आपका वर्किंग डे में आपको मिल जाएगा आपके घर पे। बाकी जो अदर सिटी जैसे आपका महाराष्ट्र हो गया, भोपाल हो गया और राजस्थान हो गया, उसमें आपको तीन से चार दिन लग जाते हैं। बाकी यूपी हो गया, यूपी, बिहार, पंजाब, हरियाणा और ये सब जो स्टेट हैं और ये आपका साउथ हो गया, उसमें वो हार्डली पाँच से छः दिन लेते हैं आपके वर्किंग डे। माल पहुंचाने इन द सेंस कि अगर आप कोई बड़ी सिटी के अंदर रह रहे हैं और आपकी कोई शॉप है तो वो लोग आपके घर पे भी डिलीवर करते हैं या आपके शॉप पे डिलीवर करते हैं और वहाँ से वो चार्जेस भी लेते हैं एक्स्ट्रा। मतलब ये चार्ज हो गया आपके यहाँ सूरत से लगा के आपके नियर बाई जो Transport कंपनी होगा उधर तक का है। उसके बाद अगर होम डिलीवरी कराना है तो वो जो भी पचास, सौ, डेढ़ सौ जैसे आपके डिस्टेंस के हिसाब से वो लोग लेंगे वो आपको देना पड़ेगा, नहीं तो वहाँ से आप पिकअप अपना माल कर सकते हैं। बाकी जम्मू कश्मीर का बताएं तो जम्मू कश्मीर के लिए वो काफ़ी ज़्यादा चार्ज करते हैं। वहाँ के लिए आपको अगर ले जाना है तो कम से कम साढ़े आठ सौ, नौ सौ रुपये आपको देना पड़ेगा पचास के जी का। उसके बाद आठ दस रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ेगा पर के जी के हिसाब से। एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि अगर इन केस आपका Parcel अगर खोता है या Courier कंपनी के थ्रू खोए या फिर कभी Transport में खोता है, कभी ऐसा हो जाता है, तो उस केस में आपको ये चीज़ ध्यान रख लेना कि वो कौन सी कंपनी है जो आपको सबसे ज़्यादा उसका मतलब आपको क्लेम देगी, तो वो थोड़ा आप चूज कर लेना। अगर Transport कंपनी की बात करें कि आपके एरिया के लिए कौन सी बेस्ट रहेगी, तो मेरे हिसाब से मैं बता देता हूँ कि साउथ का जितना भी एरिया, अगर साउथ से आप मंगा रहे हो तो सबसे बेस्ट है कि आप बी आर एल में मंगाएँ। वो आपके एक तो बहुत ही फास्ट सर्विस देती है और अच्छी सर्विस देती है, प्रोफेशनल एकदम से। बाकी और भी ऐसा नहीं है ट्रांसपोर्ट्स काम करते हैं वहाँ के लिए, लेकिन मेरे हिसाब से वो आपके लिए बेस्ट रहेगी। अगर आप नॉर्थ में बात करें, जहाँ पे यूपी हो गया, यूपी, हरियाणा हो गया, दिल्ली हो गया, ये वाले जो एरिया में मोस्ट ऑफली द ग्रीन Transport करके चलता है, तो उसके थ्रू आप मंगाएं तो वो आपके लिए थोड़ा बेस्ट रहेगा। और अगर राजस्थान की बात करें, एमपी की बात करें, तो गोल्डन करके है, द गोल्डन करके एक Transport कंपनी है, तो उसके थ्रू मंगाएं तो आपके लिए थोड़ा बैठेगा। बाकी और भी ऐसे नहीं, अच्छी अच्छी कंपनी है, ऐसे सारी कंपनी का भी यहाँ पे जिक्र नहीं कर पाऊँगा।
तो ये मेरा जो सजेशन है उस हिसाब से आप इनमें मंगाएं तो बेस्ट रहेगा। बाकी आपके एरिया में अगर ये कंपनी जाती नहीं है तो आप इनसे तो मंगा नहीं सकते, तो बाकी और भी अच्छी हैं Transport कंपनी, उधर से आप मंगा सकते हैं। वीडियो कैसी लगी है लाइक करके ज़रूर बताना, कमेंट करके बताना कि ये वीडियो कितने लाइक के, एक से लगा के दस तक रेटिंग करना, जिससे कि मुझे अच्छा लगे और मुझे पता भी लगे वीडियो आपके लिए वैल्यूबल रही नहीं। अगर और कुछ भी पूछना है कमेंट करके बताएं, मैं आंसर ज़रूर दूंगा। हाँ, एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, जिन लोगों को आज तक मैन्युफैक्चर में नहीं मिले हैं, रियल मैन्युफैक्चर नहीं मिले हैं, साड़ी, सूट, लहंगा, कुर्ती वगैरह के, तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। मैंने मेंबरशिप निकाला है, पेड मेंबरशिप जरूर है जिसमें आपको पैसा देना पड़ेगा, लेकिन आपको रियल मैन्युफैक्चर का पूरा डिटेल मिल जाएगा, जैसे आपको कोई टेंशन नहीं होने वाली और ना कोई चीटिंग का डर रहेगा। So thank you.